मर्कस और रियासतों के दर्मयान मालियादी तालुखात की वजाहत दस्तूर में की गई है यानि दस्तूर किसी भी टाक्स को आयत करने के अख्यारत और आयत करदा टाक्स की रखम पर खाबिस होने के अख्यारत के दर्मयान पाए जाने वाले पर्खो वाज़े करता है तो पहले तो यहाँ पर हुकुमत मर्कस और रियासत के दर्मयान मालियादी तालुखाती वजाहत करता है और दस्तूर किसी टाक्स को आयत करने के अख्यारत और आयत करदा टाक्स की रखम पर खाबिस होने के अख्यारत के दर्मयान वाज़े पर को बैन करता है तो यानि इसलिए वो मजली से खानुसाल जो किसी टाइक्स को आयत करती है तो जरूरी नहीं है कि वो आयत करदा टाइक्स की रखाम को अपने पास रखे। रखने का इफियार रख दी, तो मरकज यहां पर दस्तूर, मरकजी हुकुमर को या मरकजी पार्लिमेंट को चन्द मदाद पर टैक्स आयद करने का इफियार देती हैं, यानि फूसियार देती हैं, तो मरकज और रियांसत के मालियादी तालुपात में देख रहे हैं कि मरकज और रियांसत के मालियादी तालुपात की वजाहर दस्तूर में दी गई है और मरकज यहने किसी दस्तूर में किसी भी यहां पर टैक्स को आयद करने की अख्यारा और आयद करदर टैक्स की रखम पर नो और भी खौज़ होने के दर्मयान, जो पर है कॉखे उसको वाजी करता है। तो वह मंतरी खालोसओं को पर तैक्स को आयग करती है तो जरोरी देगी के आयग करती है कि आइक्स की रखम पो अपने पास रखने का भी इफियार रखती है। मरकसी दसूर मरकसी पर nhưंट को चंग मदात पर टैक्स आयद करने के अधियादा देती है तो मरकसी पर्ल में आम तोर पर न बड़ा है जो यूनियों की वेरिड़ इसे इसे नियुठिया पर खर्च कर तेम इसाथे में दाए के अधियाद थी है जो यूनियन की पेरिज में दर्ज है और रियासती खानून साज़िदारे रियासती पेरिज में दर्ज मदाद पर टैक्स आयत करती है और रियासती खानून साज़िदारे रियासती पेरिज में दर्ज मदाद पर टैक्स आयत करती है और रियासती खानून साज़िदारे रिय हैं दिखें हम मरकस और रिएस्ती तौफात है तो मरकसी हुकूमत निया से पडित anie उन मदा ऊड़वत करईगे और रियासती ह vidéosतमे नहीं आफ़ तो सबस्क्राइब पहले देखिए मरकजी हुकुमत के खुशुशी इखियारात जिन पर मरकजी हुकुमत को टैक्स आहित लेने के इखियारात हासिन होते हैं उसमें से चाहिए है जैसे कस्टम ड्यूटी है कार्पूरेट टैक्स है और उसके साथ जैसे शफिए आमदनी पर टैक्स की आमदनी के जरीए टैक्स की वसुली पर सर्चाज है और रैलवे की किरायजात वखिरा है और शूट पर टैक्स वखिरा तो यह रियासती हुकुमत के जाने से वसूट आयद और वसूट के जाते हैं तो मरकजी हुकुमत की खुशुशी इखियारात में हमने देख जैसे राइबे किरायजात है और हुकुमत की टाइक्स की आंदनी पर सर्चाज है और गुनाफा सर्माया है और कस्रम ड्यूटी, कार्पूरेट टाइक्स वखेरा जिस पर उमर्केश इंपूमत को एक्टियार है कि वह इंपर टाइक्स आया थे रियासती खूमत oyun के खुशूसी एक्टियारात तो उसमेंसे देखेर जैसे जमीनात पर आंदरी है अभी हम देखें के मरकसी हुकूमत पर खतो करे जाली को एकुम हमonder Comics करमार्श परारण के जय योूनियनाiens, जैसे उननलानी ठाहिं। इसके मताख के इसके मताख पर टायक्स आयत करेंगी जो रियासती पेरी तर्ग है. तो रियासती हुफुमतों को बाव पर चाइक्स आयत करें के खुसुसी एक्क्ति आरद होते हैं तो उन बेसे Чाने हं पर हस्वेर रहें जासी जाभाद धरी इसके pressed स्टेट डूटी हैं, सेल्स टाइग से और गारियों और अश्यायत आइशार का थाइग से इन तमाम पर टाइग साहथ करने के एक प्यारा रियासति हुकूमतों को असिर होगे हैं तो देखें, यह जो महसुलात है तो जिसका यहां पर रियासती और मर्कजी हुकूमत को हासिल होता है यानि Union जुरियासन मरकसी हुपउमत का तायक्स ऐत करें गी और रियासतों की रियासतों की तायक्स आयत करेंगी। उन पर taxmens आःद करने का उसर नना एक्तियाँ मरकजी हुपूमत को वहां सुसह होता है लिइनों को मुख्तली पहरेस्तों टाइक नने के खुसुसी हवत्यारा दिए गये हैं इन खुशूसी अफ़ियारात के बास महसूलात होते हैं तो इसको हम यहां पर देखेंगे, तो यहां पर देखेंगे, मर्कज्ची और रियासती हुकुमातों को टाक्स आयद करने कि खुशूसी अफ़ियारात दियी गए है, तो रियासत एक पहले अगर हम साविखा महसूलात तो goshkin तो साविख को महसूलात में मर्की और हयॉ हुकुमातों को भिल्राष महसूल आयर करने के औ작 lawn ऐस एक तीयारा दिये गयेए। जैसा कि र्यासात थी घ्लमा के VATzte, okay, involved". डॉतारी विरस्लाइश में आयो खियानि है जो रियासती भूुमत हैं आयासन के विल्रास में ईचेमा टाइक है तो हर एक रियासत के अपने उसूर और ज्वाभी होते हैं। तो उसी तरह मर्कजी हुकूमत यानि रियासतों के दर्मियान अशिया और खिद्मात की रहामे पर मर्कजी हुकूमते टाइक्स आयर करती थी। तो दीच्झे तर्मिया यहां पर उस्वेग और ज्वाभी की रियासतों के तर्मिया यहां पर रियासतों की इंपरोगर मर्कजी हुकूमत 에 टाक्स आयर करती थी। तो देखें गें बीकियों के Techs शायद करने के खुषूसी एक्तियारात मरकजी हकोमत और रियास्ती ह tenant फोमाथ को आराओ भूझ अधिक के र्मीच शपरषिप्टर्यफोन के दौन में हैं तो जो अभी हम यहां पर बढ़ेंगे तो सबसे पहले देखिए जो मतलब हुकुमत को जो मुक्तलित तरह के आप जो टेंटी डाक्सिस है हम उसको यहां पर देखिए तो जैसे देखिए मरकजी हुकुमत की जानिब से बास महसुलाथ पर मरकजी हुकुमत की जानिब से बास महसुलाथ को रियासत महसुलाथ को यानि उसकी बास महसुलाथ की वसूली और उसके खाबिस होने के एक्तियारा सिर्फ रियासती हुकुमत को हासल देखिए यानि मरकजी हुकुमत की जानिब से टैक्सों यहां पर आयत किया जा रहा था त तो इसके र्यासथीCamode की जानिप से वसुली और उसके खबजे की तो र्यासथी같ुपमत को हासिल होता हुफ र्यासथी। होमत है। नुपिंप र्यासथी हुखमत्भ यानि उसको यह एक्टियारह अथा सिद है। तो उसमें से हम लिएक में देखें पर शामानês को ओसुल करें तो गूतॉ एवन एकंड यह का क्षाइब करें गूतु है वह समक सायाय में अब अज़ crian enhance that. और सब्सक्राइब के शामाइतु है जैसे और इसके अलावा भी जो हुकुमत को मतलब जो टायक्स यानि बास महसुलाद ड्यूटी जो मर्कस की जानिब से आयत किये जाते हैं और वसूर भी के जाते हैं लाइकिन जो यह बास जो महसूलात है तो इनके जो फाइदे होते हैं वो मुफतलिफ रियासती हुपमतों के दर्मियान तक्सीब कर देते हैं तो हर रियासत टैक्स के आंदरी का उतना ही हिसाब आती है जो उसके हुदूर के अंदर उसुल की गए हो जैसे सक्सेशन ड्यूटी है और जरेई जमीनात है जायदा पर जायदा टेक्स है एक्साइस ड्यूटी है और उसके साथ साथ जैसे अफ़ारत की परोफ्त है और इस्तेहारत वखेरा इस जिवरे के टैक्स में शामिल होते हैं और तीस्रा और एक टैक्स है जिसमें देखिये बात महसूला जो मरकज की जानिक से आयत की वी कियते हैं और वसूल के जाते हैं her लाइकिन इन आयत की व्यूटक्ता है जो रखम खांसि होती है वो मरकजी हुखुमत और रियास्ती हुखुमत और जमी Cem say हासिल रहे हैं, तो यहां पर मर्कजी खुमत के बाच मैसलत जो मर्कज की जानिप से आयत और वसूल भी के जाते हैं, लेकिन इसे वम्होंड होनगे सब्सक्वार को मर्कजी हुक्मत और रियासती तो इन में देखिए जैसे घर जरही जमीनों पर आयद करना टाक्स है और आर्टिकल 270 के तहट बताए हैं और उसके साथ हम देशते हैं जैसे टाइम ट्यूटी वखेरा और अद्विया थे जो यूनियन की पेरिस में शामिल नहीं है कि सिवार जैसे अद्वियाथ है और सपाई की तयारी के जो आलाजात होते हैं तो उस पर भी जहे तो एक साइस द्यूटी की शकल में जो टाक्स हासिल होता है वो इस इंब्रे में शामिल होता है तो यह तीन तरहा के बाल और बतलब टाक्स से जो मरकजी उपमत की चारिप से आयत की जाते हैं और वसूल की जाते हैं और बास महसुला तो उनकी तक्सीम यहां पर रियासती हुपमत के तर्म्या बटार ने Soil. जिसको हमने अभी यहां पर देखा है कि मर्कज और रियासती हुकुमतों की चानिक से आयद करता है और किस तरह से उसकी तक्सीम आमल में आ रहे है तो उसके अलावा देखिए जयसे दसूर की दापा त olduğunu चैरियेतियारत की तर्मीव के मुताबि क्यार चैरियतियारत की मुझतमा पन्ड के मुख्या है नियर değer क्याम के मुख्याने छिव और कि मुख्या मुव स्परम ग्रहा है जिससे क्या होता है वसायर दिहादी पंचायतों और बल्दियात को प्राहम किये जा सकते हैं। उसी तरह देखे दफा 2-360 है। रसूर की दफा 360 ही हुता भी है। आप माली बहारां के दोरां सदर चमूरियां को मालियाती रहनमायना हिदायत देने का अखियात हासिल होता है। तरह दो टरिखावरी हुकुमत र्यासतों के माल्य वसाय। कमी है क्या है। जो टाक्सिस से जो आमदानी हासिल होती है उसकी तफसीम के अलावा भी दिगर दो तरीखों से उसकी मदद प्राहम करती है यानि मर्यासती हुकूमतों की जो माली वसायल की कमी है तो उसको मर्कजी हुकूमार जो मुक्तलिक टाक्सिस की शकल में जो आमदानी हासिल होती है वो टाक्सिस की रखम से भी उसकी कमी को माली वसायल की कमी को पूरा करती है इसके अलावा और दो तरहां से इसकी कमी को माली प्र मानी वसाइं की जाने वाली आगी होती हैं. मेरी रियास्ति हुपमतों के वाली वसाइं के पूरा तरीका भी स्मस्क्राटी में प्लाज कले हैं। HARD के बीजिए भी हमेर के पूरा की निजानेव हिए। सब्सक्राइब करने वरकर कला हैं। इसकी जरूरत से ज्याधा रखम को दी है, क्योंकि मरकज युकुमत क्या है, सिर्फ एक पास्वे पर पाई जाती है, जब कि हम देखेंगे वियासती उप्रूमत अवां के पास होती है, और दसुर के मताबिक यहां पर तेकि हर वफा की निजाम में, हर वफा की निजाम भी द जब कि जो खर्च की मताद की पेरिस होती है, व क्या पास होती है, इसी तरह जडिप रखमात पर अमन और आमान पो बर्खरा रखने और अवांभी फलाही अकिमात करने के लिए भी यहां पर कोशिशे करती है यहां रखुमार सर्च करती है, जैसे आर देखें जो र्यासती यदि मर्कजी आमधनी के पैदावारी असायल होता है, आधाय अवाम hugely वहारी मध्लाद की भेरी। होती है तो जली हुमत रास तोर पर को आमनिया खाता चाहतना है जाती है। सक्रावलारे को पनवाक handy शाहत की अधुक्त है, चाहती है डाली को इंचहतती है। तो रियासती हुकुमतों के पास ज़रूरत के पास जरूरत ज्यादा होती हैं वहरा हो कारें सिर्व आजशती हुकुमते आपनी बहुत कम कारें जब कि मरकजी कई जरूरत से ज्यादा रखम अपने पास रख्धी हैं शह कर फार कर रिया wax आफ में कि paid crafts in coming जो एक्तियारत होते हैं मरकजी और रियासती हुकूमतों के उसको हम यहां पर देखे हैं तो अब हम यहां पर आगे बढ़ते हैं जिसे हम मरकज और रियासती मालियाती तालुखाग के बारे में पड़ें हैं और मुतफ़रीक एक्तियारत में हम कर चुके हैं तो आइए अब हम बढ़ते हैं next topic की तरह मालियती Commission Finance Commission लेकिए हिंदुस्तान में यानि दसूर की दफ़ा 280 के मुताबिर 280 की दफ़ा 280 के मुताबिर हिंदुस्तान में 1952 में पहले मालियती कमिशन का तखरूर अमल में लाया गया दसूर की दफ़ा यानि आर्टिकल 280 के मुताबिर 280 के तहट 1952 में पहले मालियती कमिशन का तखरूर अमल में लाया गया यानि तो पहले मालियादी कमिशन का तखारूर आर्टिकल 2.80 के तहर्ट वनीस सो एक्तावन में हिंदुस्तान में पहले मालियादी कमिशन का तखारूर अमर में लाया गया है तो यह मर्कजी हुपूमत और रियासती हुपूमतों के तर्मियान माशी वसाय की तक्सीम का काम अंचाम देता है यानि दसु की दफाव दो सु आसी के तहर्ट वनीस से कावन में जो मालियादी कमिशन के तखारूर अमल में लाया गया है तो ये मालियाती कमिशन मर्कजी हुकुमत और रियासती हुकुमतों के दर्मिया माशी बसायर की तक्सीम का काम अंजाम देता है। तो दस्तूर के मुताविक हर पांच साल में एक मर्तबा इस कमिशन के सदरनशी, सेक्रेटरी और दिगर चार अराफिन का इंदिखा अमल में लाया जाता है। तो पहले मालियाती कमिशन में पेशना पर 1025 अपनी पेशी की है। तो पहले तो दस्तूर की दफार 200 की तहर wannaisen के तहर अरा है ravalaba यानि 1951 में पहले मालियाती कमिशन का मेर्व्यासय तक्रोल आ मल में लाया गया था। और दस्तुर्वे यानि इसके तहट यानि रसु के मुताबी हल पांसल में एक मर्तबा इस कमिशन के सदन नशीन सेक्रेटी और दिगर चार अराखिन का इंद्यखा गमल में लाया जाता है और पहले मालियाती कमिशन ने 1952 में पहले मालियाती कमिशन ने अपनी रिपोर्ट पेश गी है और ताहल देखेंगे 14 मालियाती कमिशन ने अपनी रिपोर्ट रुकूमतों को पेश कर चुके हैं तो आब हम करते हैं मालियाती कमिशन के फराएज से दिछानने के मानियाती कमिशन के फराएज से दिछे हैं तो यहां पर Major Partners of Finance Commission तो देखे मालियाती कमिशन भराएज में लेखिए फस्ट पाहिं यह मालियती कमिशन का फर्ज है, यहां पर फरायस में शामिल है, तो पहला फरिज़ा क्या है? मुफ्तलीफ यहां पर महसुलात के जरिए हासिल सुदर रखंपों मरकजी और रियासती रुपूमतों की दर्मयान तक्सीम है, और सेकेंड पॉइंट मुफ्तलीफ रियासतों के यहां पर मुफ्तलीफ रियासतों के अतियाजात जात अतियाजात से हासिल होने रियास होने इम्दाद की तक्सीम से मुफ्तालिफ सिपारिशात पेच करना है. तो इसकी इम्दाद की तक्सीम से मुतालिब का सिपारिशाद पेज़ करना है। नेक्स पॉइंट है। जैसे दस्तूर की तियतर और चरियतर्वी तर्मीम के मुताभी रियासती हुपमतों के मुष्टमा फंड से ग्राम पच्चायतों को और बल्दियात को तो रियासती हुपमतों के मुष्टमा फंड से वसायल की तक्सीम के परोग से मुताले सदर्चमूरियाहिं को मरश्वरे देना ये मालियाती कमिशन के पराइस में शाविद है। तो यहां पर हम देखें मालियाती कमिशन और उसके प्राहिस को आगे बढ़ते हैं कोठिंग मालियाती कमिशन तो देखें जैसे हम ने देखा पहले यहां पर पहले मालियाती कमिशन पैस्य रिपोर 1952 में पेस्टिगा। यारे इस मालियाती कमिशन का जो दखरूर अमल में आये था, यारे इस मालियाती कमिशन का दखरूर अमल में आये था, तो अग हम यहां पर 14th मालियाती कमिशन के बारे में पड़े हैं, तो पहले मालियाती कमिशन जिसका दखरूर 151 में आये था, और 1952 में इसनी अपनी 1952 पे पेश करी है तो इसमें यहां पर मालियती कमिशन सदर को मशवरा देता है कि जो इंकर्प टैक्स की जरीए जो आमदानी हासिल होती है उसको उसका कितना हिस्सा मरकस अपने पास रख सकती है तो कोटिम मालियती कमिशन क्या करती है सदर को यह मशवरा देती है कि इंकर्प टैक्से हासिल शुड़ा आमदानी का कितना हिस्सा मरकस अपने पास रख सकती है और इंकर्प टैक्स के जो खाविले तक्सीम मुनाफा है उसको रियासतों के दर्मियान तक्सीम करने के लिए कहुंसे उसलों को इख्तियार करना है पह ख़ाविलित तक्सीम के गज़तों के लिए पहले माल्याती कमिशन ने पहले मालियाती कमिशन के ख्याम के बास हिंदुस्तारी महिशयत में वाज़ तब्दिल्यां रुनुमा हो चुकी है को Жड़ाई हुआ है यदि 14th मालियाती कमिशन का जो ख्याम अमल में लाए गया है, सेकेंड चुनाई, 2013 को 14th मालियाती कमिशन का ख्याम YB Ready की ख्यादर है, okay, YB Ready, okay, 2013 में 14th मालियाती कमिशन का तख्यारूर अमल में लाए गया है, 2013, तो यहां पर देखिए, जो 2013 में YB Ready की चेर्मिन चीप में, यहां पर 14th मालियाती कमिशन का तख्यारूर अमल में ला गया, और इसकी और अटनी रिपोर्ट 15 दिसमबर 2014 में पेश्च करने के लिए कहा गया है यह कोर्टिक मालियाती कमिशन के और में लाइब है, यहां पर जो तजाविस है, उसमें देखिए यहां पर, मतला मुग्तरिक रियासतों की जानिप से तो इसको खाबिले तक्सीम नफे को वियासतों के दर्मियान तक्सीम करने के लिए इसने एक उफ्ट्री तनाजूली फार्मुला उफ्ट्री होरीजन्टल डिवाल्यूशन और फार्मिले को तजवीश किया है तो उफ्ट्री तनाजूली पार्मुले को तजवीश पीश की है और इंकर्न टैक्स की नाख्त रखम को रियासतों की हिस्चे को बढ़ा कर 32-42 पीशत कर दिया गया है और उसमें देखें जैसे रियासती हुकूमतों की चानिद से जो अतियाजात बसूर के जाते हैं उसके लिए जो है तो इसने दो नए तजाविश को पेश किया है एक दो नए शुमारत का आख़र सके हैं जैसे मुखामी हुकूमतों के दर्मियान, 2011 की आदात वो शुमार के लिहास से 90 फीसद एहमे दी गई और राख्मे की बुनिया पर उसको 10 फीसद दो है तो इसका हिसा दिया गया है और तीसर दर पॉइंट पे हम उसके जह एहम टुजबी से पौटिन पालियाती कमेशन के तर फार्ट फोइंट है तो याने मुफतली कि रियासतों के दर्मियान जो अतियाजात की तक्सीम है तो रियासती हुकूमतों इसे में बुन्याती अतियात और प्रगर्ड़्ड़ एक के अतियार की बुनियार की शकल में अतियार को रियासती हुकुमतों के दर्मिया तक्सी किया जाना चाहिए तो यह रियासती हुकुमत यह 14th मालियाती कमिशन के पराईश में से यह शामिल है तो अब हम देखींगे 15th मालियाती कमिशन पंद्रवी मालियाथी कमिशन तो देखे 15 मालियाथी कमिशन है तो हुकूमत हिंग में 17 नवंबर 17 नवंबर 2017 को 17 नवंबर 2017 को इस पंद्रवी मालियाथी कमिशन का तखरूर अमल में लाया गया और इसकी चेर्मेन न के सिंग की चेर्मेंशी पें 17 नुबंबर 2017 को कंद्रेवी मालियादी कमिशन का तखरूर अमल में नाया गया है 2020-2020 में 2020-2020 तखर अपनी सिपारिकर पेश करने के लिए उसको कहा है मालियादी कमिशन को पांस चे नंद्र नहीं प्रोज में 2020-2020 तखरूर अपनी सिपारिकर फेश करने के लिए यह कहा गया है तो इसमें रिखे ये 15th मालियाती कमिशन जो है यानि ये पहला ऐसा कमिशन है जिसको माबात यानि GST के आयत करने के बाद से अपनी रिपोर्ट यानि पेश करने वाला है यानि उसको अपनी रिपोर्ट 2021 कर पेश करने के लिए कहा रहा है मालियाती कमिशन का पक्रशों के मालियाती कमिशन ने 17 नववंबर 2017 को चने तो यानि अमल में लाय था और इस मालियाती कमिशन के जो चेर्मेंट है एनकेस एंग आए है और इस पारिचाद शिपारिचाथ पांक साल subject 2020, 2020 से तक इसको अपनी सिपारिशन पेश करने के लिए कहा गया है और इसको अपनी रिपोर्ट 30 October 2021 तक इसको अपनी रिपोर्ट पेश करने के लिए कहा गया है तो यह 15th मालियती कमिशन ऐसा कमिशन है जो मावाद GST अपनी रिपोर्ट हुखुमत को पेश देखें हैं, तो यहां पर देखें, हमने आज मरकश और रियासती तालुखाथ के बारे में पड़ा हैं, तो पर उसके बाद में हम मालियती कमिशन के बारे में पड़ें, मालियती कमिशन का तफरू याने 21 से गावन में मालियती कमिशन के तक्रूर अमल में आया और मर्कस मालियती कमिशन के तक्वरूर और न॥ यह अज प्रदी tapping ध्याद की पीजितारी और्फाषिम की खांस ही। ग्राम की मुष्टिंट से पालिएख से तक्सीम करने संद्राइव पाणता प्रदी की मुष्थ लिएयर अधायद में इसका अर्म ख़ॉत है। और इसको 12 डिसंबर 2064 को पेश करने के लिए कहा गया है, उसके बाद 15 में मालियती कमिशन है, इसका ख्याम 27 नमब 2017 को हुआ है, और 30 अक्टोबर 202 को के इस को पेश करने के लिए कहा गया है, शुक्रिया, यहां पर हमारे टॉपिक अब्ली होगा है.